Hello dear parents and students, this is Mahesh for Shiv Senior Secondary School Gatauli. Today we are going to read chapter 1 for English. The book is New Book of Interactive English. हम आज इसका पाठ एक पढ़ने वाले हैं जिसका टाइटल है Age is no bar for excellence. पाठ नंबर एक Age is no bar for excellence का मतलब है कि उम्र जो है वो कोई क्राइटेरिया नहीं है किसी चीज़ में आप कुछ Excellence पाते हैं, यानी किसी चीज़ में गुणवत्ता में बहुत अच्छा काम कर देने के लिए उम्र कोई क्राइटेरिया नहीं है, यानी कम उम्र के लोग भी बहुत अच्छे कीर्तिमान स्थापित कर सकते हैं। सबसे पहले आप एक इसमें न्यू वर्ड्स के बारे में ज़रूर जानेंगे। तो जो भी आपको वर्ड मीनिंग मिलते हैं वो आपको न्यू वर्ड्स ये आपकी नोटबुक में लिखने भी हैं और इनके स्पेलिंग, प्रोनाउंसिएशन, इनका meaning in English and meaning in Hindi, ये चार चीज़ें याद करनी है। तो फर्स्ट न्यू वर्ड आपको यहाँ दिया है डेडिकेशन। डेडिकेशन का मतलब होता है the quality of being committed to a task. किसी काम को आप बड़ी ही ध्यान से और उस चीज़ को बहुत मन लगा के करते हो तो उसे कहते हैं dedication. Okay, second is amaze. Amaze का मतलब होता है सरप्राइज, किसी चीज़ को लेके हैरान हो जाना, किसी चीज़ को आपको देख के लगना कि वो आपके लिए सरप्राइजिंग है। Next is outshine, be much better than someone in a particular area. किसी एक क्षेत्र में किसी से बेहतर होना कहलाता है आउटशाइन। जैसे कि Ram outshine Shyam in the race, race में राम ने श्याम से बहुत बेहतर प्रदर्शन किया तो वो होता है outshine. Feat, F E A T, an achievement that requires great courage, skill और स्ट्रेंथ। एक ऐसा अचीवमेंट जिसके लिए बहुत मेहनत, साहस और स्किल और स्ट्रेंथ की ज़रूरत है, उसे कहते हैं फीट, एफ ई ए टी। यानी कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट, उपलब्धि, उसे फीट कहते हैं। एक्सेप्शनली का मतलब है बहुत अद्भुत, extraordinarily. Then defied, D E F I E D, defied का मतलब होता है टू बी अनअफेक्टेड बाय, यानी किसी चीज़ का असर ना होना, वो होता है डिफाइड। आइए अब पाठ शुरू करते हैं। Sometimes people are able to reach great heights of success and fame that seemed unachievable all along. कुछ कभी-कभी ऐसा होता है कि लोग ऐसी ऐसी ऊंचाइयां हासिल करते हैं कामयाबी की, जिन कामयाबी की और ये हाइट्स ऑफ सक्सेस का मतलब है कामयाबी की ऊंचाइयां और फेम, फेम का मतलब क्या होता है कि प्रसिद्धि की, कामयाबी और प्रसिद्धि की ऐसी ऊंचाइयां कुछ लोग हासिल करते हैं जो सीम्ड मतलब प्रतीत होती हैं, लगता है अनअचीवेबल हैं, यानी जिन्हें कभी पाया नहीं जा सकता। These are these rare feats are highly appreciated. ऐसे कभी कभार होने वाले दुर्लभ उपलब्धियां ऐसी आर हाईली अप्रिशिएटेड, लोग उन्हें बहुत सराहना करते हैं उनकी। अप्रिशिएट करना मतलब सराहना करना, यानी उसकी बड़ाई करते हैं। Specially when they are achieved at a very tender age, खास तौर पे तब जब ऐसी उपलब्धि किसी बहुत कम उम्र के इंसान ने हासिल की हो। टेंडर एज मतलब कम उम्र।
Let us read about some such achievers in detail. अब हम ऐसे ही कुछ अचीवर्स के बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। Some persons are gifted with extraordinary talent and ability. कुछ लोगों को तोहफे में मिला होती है एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंट एंड एबिलिटी, दुर्लभ जो उनकी काबिलियत है, एबिलिटी मतलब काबिलियत और टैलेंट मतलब उनके पास किसी चीज़ को करने के गुण हैं, ओके, वो that is talent. Some achieve excellence through hard work and dedication. कुछ लोग अब Excellence अचीव करते हैं आप अपनी मेहनत और अपनी लगन के थ्रू, डेडिकेशन को लगन कह सकते हैं आप। They all amaze the world and people respect them. वो ऐसे लोग जो बहुत मेहनत करते हैं और कुछ अच्छा अपने जीवन में हासिल करते हैं, वो लोगों को अक्सर आश्चर्यचकित कर देते हैं। When they outshine others, जब वो दूसरे लोगों से बहुत अलग उभरते हैं, निखरते हैं। विद their remarkable feats, उनके दुर्लभ, उन्होंने जो हासिल किया है जीवन में, कुछ अच्छी चीज़ करके दिखाए हैं उनके द्वारा, remarkable feats. Even at a very young age, बहुत कम उम्र के बावजूद, some are capable of performing exceptionally difficult task. कुछ बच्चे या कुछ लोग बहुत ही दुर्लभ चीज़ें कर लेते हैं, एक्सेप्शनली डिफिकल्ट टास्क, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम कर लेते हैं। Let's read about some children who defied age to reach great heights. अब हम ऐसे ही कुछ बच्चों के बारे में पढ़ेंगे जिन्होंने उम्र की बाधा नहीं मानी और उसको चकमा दिया। ओके, उम्र से, उम्र से उनकी जो उपलब्धियां हैं उनको आप आंक नहीं सकते, ऐसे कुछ लोगों के बारे में पढ़ेंगे। राघव जुनेजा ऑफ 15 इयर्स, राघव जुनेजा जो प-, 15 साल का एक लड़का है, 15 साल और 7 महीने, 15 years and 7 months, is the youngest Indian who climbed Mount Everest. ये सबसे कम उम्र का, अ, इंसान है जिसने, भारतीय है, जिसने माउंट एवरेस्ट जो सबसे ऊंची चोटी है दुनिया की, इन्होंने 21 मई 2013 को माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई की थी। He is from Moradabad in UP, Uttar Pradesh के मुरादाबाद जिले से हैं ये, and is a student of Lawrence school Kasauli Shimla, वो शिमला के लॉरेंस School में पढ़ते हैं। He scaled Mount Everest along with his 5 schoolmates. ये अपने 5 School के साथियों के साथ माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई इन्होंने की थी। उन पांचों साथियों के नाम दिए हैं अजय सोहल 17 साल के, पृथ्वी चहल 17 साल के, शुभम कौशिक 16 साल के, फतेह ब्रार 16 साल के एंड गुरीदा, गुरीबादत सिंह 17 साल के। One of the teammates Hakikat Grewal had to retreat from 27,600 feet. Retreat का मतलब है वापस आ गए। उनमें से एक साथी जो थे वो इतना चढ़ के वापस आ गए। ये देखिए इन, इन लोगों के फोटो दिए हैं। राघव जुनेजा हैं ये, ये आर्यन बालाजी हैं और ये सत्यम कुमार हैं।
उनके ऑक्सीजन मास्क के साथ प्रॉब्लम हो गई थी, इसलिए वो वापस आ गए। कौन वापस आ गए? जिनके अभी यहाँ पे नाम हमने पढ़ा, हकीकत ग्रेवाल। और जो सबसे छोटे थे इनमें पंद्रह साल और सात महीने उम्र है, वो है राघव जुनेजा, जिनका रिकॉर्ड में नाम आ गया है। That is Raghav Juneja, सबसे कम उम्र के वो इंसान जिन्होंने इंडियन, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई की है। The team reach the top of 8848 metres mountain range after an extremely difficult journey that took 56 days. इनको छप्पन दिन लगे ये जो 8848 मीटर ऊंची माउंट एवरेस्ट की चोटी पे चढ़ने में। Besides Raghav Juneja, another achiever is Aryan Balaji. Raghav Juneja के अलावा आर्यन बालाजी एक बहुत बड़े अचीवर हैं, इन्होंने भी बहुत कुछ हासिल किया है। Defying his age, seven years old, Aryan Balaji became the youngest mountaineer to climb Africa's highest peak. सात साल के हैं केवल और इन्होंने अफ्रीका के सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है माउंट किलिमंजारो, उसके ऊपर चढ़ाई की है ऑन 25 फरवरी 2013। वो चोटी की ऊंचाई है पाँच हज़ार आठ सौ पचानवे मीटर। वो he is the son of an Indian navy officer, वो इंडियन नेवी ऑफिसर के बेटे हैं, यानी उनके फादर नेवी में काम करते हैं। And he displayed excellent physical fitness, determination and courage to achieve this. इस चीज़ को हासिल करने में उन्हें बहुत फिजिकल फिटनेस की ज़रूरत थी जो उन्होंने दर्शाई, दर्शाई है। In March 2012 he became the youngest in the world to go for an up to 8 metres under sea dive. और ये सबसे कम उम्र के जो इंसान हैं वो बन गए दुनिया में आठ मीटर अंडर सी जाने के लिए। अंडर वाटर डाइव होती है ना, यानी पानी के नीचे आप जाते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं या बिना सिलेंडर के भी लोग डाइव करते हैं, तो इन्होंने आठ मीटर नीचे डाइव किया। Another outstanding achiever is Satyam Kumar. Satyam Kumar भी एक ऐसे ही अचीवर हैं। He is just twelve years old, वो बारह साल के हैं, but has surprised the country by cracking one of the most difficult entrance exams I I T JEE. I I T JEE क्या है, जो हमारे यहाँ आई आई टीज़ हैं उनके अंदर एंट्रेंस एग्जाम होता है बीटेक करने के लिए, तो वो एग्ज़ाम दुनिया के सबसे मुश्किल एग्ज़ाम्स में से माना जाता है और भारत के सबसे मुश्किल एग्ज़ाम में तो है ही। वो क्रैक किया इन्होंने केवल बारह साल की उम्र में। Since very early childhood, he was very dedicated and passionate about studies. He passed class 10th exams at the age of 10. 10 साल की उम्र में इन्होंने दसवीं कक्षा पास कर ली थी। He was born on 20 July 1919 to 1999 to an illiterate father. और इनके जो पिताजी हैं वो अनपढ़ हैं, उसके बावजूद ये 10 साल की उम्र में दसवीं कर चुके हैं। इनके पिता, पिताजी का नाम है Siddhnath Singh and mother Pramila Singh. Everyone was impressed by this talent. When he was just 5 years old, his father sent him to Kota, Rajasthan for higher education. He is very proud of his son's achievement. Satyam Kumar wants to develop a software company later. Satyam Kumar खुद की एक सॉफ्टवेयर कंपनी बनाना चाहते हैं। All the above names clearly tell us that age is no bar for excellence. ये सब नाम हमें बताते हैं कि उम्र का काबिलियत से या अचीवमेंट से यानी कुछ हासिल कर लेने से कोई लेना देना नहीं है। कम उम्र में भी आप बहुत बड़ी ख्याति प्राप्त कर सकते हो, दुनिया में अपना नाम कर सकते हो अगर आप किसी भी क्षेत्र में मन लगा के काम करते हैं तो। ओके, इसके अलावा वर्ड्स इस पेज में हमने क्या पढ़े? स्केल्ड का मतलब है चढ़ाई करना, डिस्प्लेड दिखाना दर्शाना, क्रैकिंग मतलब यहाँ क्रैक मतलब वैसे तोड़ देना होता है या दरार होता है, लेकिन यहाँ क्रैकिंग the exam का मतलब है एग्जाम पास कर लेना। पैशनेट, किसी चीज़ के बारे में बहुत लगन से काम करना। इलिटरेट, अनपढ़। इम्प्रेस यानी किसी को आप, अ, प्रभावित कर देते हैं। To make someone feel admiration and respect, कोई आपके लिए अगर इज्जत करने लगता है तो that is impress somebody. इसके बाद आपको इस, अ, पार्ट के प्रश्न उत्तर करने हैं। Answer the following questions orally. How does the world regard those persons who are credited with remarkable feats? दुनिया उन लोगों के बारे में क्या सोचती है या उनको कैसा बर्ताव करती है ऐसे लोगों के साथ जिन्होंने अपने जीवन में कुछ बहुत बड़ी उपलब्धियाँ हासिल की हैं। जाहिर सी बात है ऐसे लोगों को बहुत इज्जत दी जाती है, लोग उनकी तरफ देखते हैं तो वो, अ, बहुत इम्प्रेस होते हैं और उनसे बहुत सारे लोग प्रेरणा भी पाते हैं। Mention two kind of, uh, people who usually achieve excellence. कौन से दो प्रकार के लोग हैं जो जीवन में ख्याति प्राप्त करते हैं या जी-, जीवन में बहुत अच्छे काम करके जाते हैं? वो दो प्रकार के लोगों के बारे में आपके पाठ में शुरुआत में बताया है। एक वो लोग जो बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं, वो अपनी मेहनत से हासिल करते हैं। एक वो लोग जिनके अंदर नेचुरली गॉड गिफ्ट होता है, किसी प्रकार का टैलेंट उनको गिफ्टेड है, तो वो लोग दो प्रकार के लोग हैं। Which place does Raghav Juneja belong to? Raghav Juneja किस जगह को बिलोंग करते थे? ये आपको इसमें बताया गया है, यूपी से, okay, Moradabad district. Uh, give the name of Raghav Juneja's teammate who had to retreat. उनका नाम क्या था राघव जुनेजा की टीम में से जिनको वापस आना पड़ा? ये नाम भी आपको यहाँ अंत में इस पेज पे मिल जाएगा, हकीकत ग्रेवाल। क्यों आना पड़ा था? क्योंकि ऑक्सीजन मास्क में प्रॉब्लम हो गई थी। What is the high, uh, height of Mount Everest? Mount Everest की हाइट क्या है? 8,848 metre. Which mountain was climbed by Aryan Balaji? ये अफ्रीका का सबसे ऊँचा जो उन्होंने, uh, चढ़ा था, Mount Kilimanjaro. And what is its height? इसकी हाइट क्या है? 5895 metres. Give the names of Satyam Kumar parent. Satyam Kumar के पेरेंट का नाम बताइए। ये भी हमने अभी भी पढ़ा है, लास्ट में दिया गया था। मदर का नाम है Pramila Singh and father's name is Siddhnath Singh. Where did Satyam Kumar go for higher education? Satyam Kumar higher education के लिए कहाँ गए? सत्यम कुमार जो हैं वो, अ, अनपढ़ थे, वो उनके फादर ने उनको कोटा भेजा था हायर एजुकेशन के लिए, Kota Rajasthan. Raghav Juneja and his team reached the top of Mount Everest after a journey that took, इनको कितने दिन लगे? 56 डेज लगे थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी आंसर हो जाएगा। तो आप सी को चेक कर लीजिएगा। In March 2012 Aryan Balaji became the youngest in the world to go for, ये दुनिया में सबसे कम उम्र के, अ, इंसान बने थे, लेकिन किस चीज़ के लिए? जो इनका वर्ल्ड रिकॉर्ड है वो किस चीज़ के लिए बना था? To go up, uh, go for up to 8 metres under sea dive. Okay, उसके लिए सबसे, अ, कम उम्र का इनको वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है। जो इन्होंने ये किलिमंजारो की जो चीज़ है, ये यंगेस्ट माउंटेनियर बने हैं, अ, at the age of 7।
सो, वो दो चीज़ें हैं। लेकिन इन मार्च 2012 क्या हुआ वो बताना है। मार्च 2012 में इन्होंने अंडर सी डाइव की थी, तो इसका जो पहला ऑप्शन है ये सही है। Answer the following questions briefly. Which remarkable achievement of Raghav Juneja brought him into the limelight? Raghav Juneja की कौन सी ख्याति की वजह से वो लाइमलाइट में आए, तो आप बताएँगे माउंट एवरेस्ट चढ़ने की वजह से। Give the names of Raghav Juneja schoolmates, सब स्कूलमेट्स के नाम दे देंगे इसमें जो इनके साथ चढ़े थे। What do you know about Aryan Balaji extraordinary success? Aryan Balaji की एक्स्ट्राऑर्डिनरी सक्सेस क्या है कि इन्होंने माउंट किलिमंजारो की चढ़ाई की है और इन्होंने दो मार्च 2012 में इनके पास वर्ल्ड रिकॉर्ड है किस चीज़ का, आठ मीटर अंडर सी डाइव के लिए। Then mention some remarkable qualities of Aryan Balaji that helped him to succeed. Aryan Balaji की ऐसी क्वालिटीज़ के बारे में बताओ जिनकी वजह से वो सक्सेसफुल है। वो बहुत फिजिकली फिट हैं, डिटरमाइंड हैं और उनमें बहुत करेज है, ये उनकी क्वालिटीज़ हैं। Why should you regard Satyam Kumar as an exceptional achiever? क्योंकि इन्होंने बहुत कम उम्र में बहुत उपलब्धियाँ हासिल की हैं पढ़ाई के फील्ड में। इन्होंने 10 साल की उम्र, इन्होंने जो दसवीं की कक्षा 10 साल की उम्र में पास कर ली। अब भारत का सबसे मुश्किल माना जाने वाला एग्जाम I I T JEE इन्होंने क्रैक कर लिया 12 साल की उम्र में। तो ये इनकी अचीवमेंट्स हैं, और जबकि इनके फादर और मदर दोनों इलिटरेट हैं, अनपढ़ हैं। ओके, ये सब आपके सवालों के जवाब होंगे। I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा, इससे आपको प्रेरणा भी मिली होगी और आपको भी समझ में आया होगा कि आप फिलहाल आप अपनी उम्र के अंदर भी बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं, लेकिन आपको उसके लिए मेहनत करनी होगी। So keep studying, keep working hard. आपको जो भी काम करना पसंद है उसमें मेहनत करिए और जीवन में उपलब्धि हासिल करिए। Thank you.